हेलो स्टूडेंट, आज हम सॉल्व करने वाले हैं Class 10th के लिए CBSE की ओर से जो ऑफिशियली Sample Question Paper आया है Mathematics Standard का 2021 के लिए। ठीक है, इसको सॉल्व करने से पहले हम पेपर के बारे में थोड़ी सी चीज़ जान लेते हैं। इस बार पेपर क्या पुराने पेपर से थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज हुआ है इसका। इस बार आपको दो सेक्शन में पेपर दिया है, part A and part B में। ठीक है, तो दो पार्ट हैं इसके। पार्ट ए की बात करें तो पार्ट ए में आपके पास दो सेक्शन है, section first and section second. पहले सेक्शन में आपके पास 16 क्वेश्चन है जो कि 1 मार्क्स के क्वेश्चन है आपके पास में। उस सेक्शन सेकंड में, सेक्शन सेकंड में आपके पास इस बार ये जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आए हैं, नए क्वेश्चन है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि काफ़ी हार्ड क्वेश्चन रहेंगे या कोई ऐसी चीज़ रहेंगे, सिंपल क्वेश्चन है आपका, टेंथ के कॉन्सेप्ट से ही क्वेश्चन दिए गए हैं इसमें भी। तो इसमें 4 क्वेश्चन दिए रहेंगे। ठीक है, तो इसमें क्या पाँच सब बेस, सब पार्ट रहेंगे इसके, तो आपको 5 क्वेश्चनों में से इसका कोई भी 4 क्वेश्चन आपको करने रहेंगे। ठीक है, फिर पार्ट बी है, तो पार्ट बी हमारा पहले की तरह ही है, है ना। जैसे बात करें क्वेश्चन 21 से 26 तक जो क्वेश्चन है वो 2 मार्क्स के क्वेश्चन है, 27 से 33 तक जो क्वेश्चन है वो 3 मार्क्स के क्वेश्चन है, 34 से 36 तक जो क्वेश्चन है वो 5 मार्क्स के क्वेश्चन है। ठीक है, तो आज हम जो करने वाले हैं इस वीडियो में वो हम करेंगे पार्ट ए का सेक्शन फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्टार्ट। मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में इसके आगे वाले जो क्वेश्चन है वो सारे मैं आपको सॉल्व करके बिल्कुल दिखाऊंगा। आप वीडियो के साथ बने रहिएगा, क्योंकि जो भी आगे वाले जो भी वीडियो आएंगी मैं आपको हर एक क्वेश्चन को अलग-अलग करके आपको सॉल्व करके बताऊंगा। मैं आपको मैं एक ही वीडियो में सारे क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, because क्या होगा आपको पूरे पेपर में हो सकता है कोई क्वेश्चन स्पेशली कोई क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा हो, आपको वही स्पेशली क्वेश्चन देखना हो। ठीक है, तो मैं आपको हर एक क्वेश्चन को अलग-अलग वीडियो बना दूंगा, तो आप हमारे एक प्लेलिस्ट में आपको बना दूंगा, उसमें जाके आप अपना क्वेश्चन को सर्च करके अपना देख सकते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में आपको देखिए क्या दे रखा है, if x y equal to one eighty and H C F of x y equal to three then find the L C M of x y. देखिए आपको क्या दे रखा है, एक्स वाई यानी दो नंबर का मल्टीप्लाई यानी प्रोडक्ट दे रखा है, दो नंबरों का प्रोडक्ट 180, एच सी एफ दे रखा है, दोनों नंबरों का आपको एल सी एम फाइंड करना है। देखिए थोड़ा सा हम जान लेते हैं, हमने ये क्वेश्चन ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं। हमारे पास एक फॉर्मूला होता है प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स, ठीक है, equal to L C M into H C F. ठीक है, सॉरी एच सी एफ। देखिए अब हमको क्वेश्चन में यदि हम देखते हैं तो हमको प्रोडक्ट ऑफ नंबर भी दे रखा है 180, आपको एलसीएम फाइंड करना है और एचसीएफ आप, आपको दे रखा है क्वेश्चन में। तो प्रोडक्ट ऑफ नंबर वो हमको कितना दे रखा है 180, एलसीएम तो हमको फाइंड करना है इंटू एचसीएफ। एचसीएफ आपको कितना दे रखा है यहाँ पे ऑलरेडी 3 दे रखा है इनका। अब हमको एलसीएम यदि फाइंड करना है तो देखो यहाँ से 3 यहाँ पे मल्टीप्लाई में, इधर आके किस में आ जाएगा ये डिवाइड में, इक्वल टू एलसीएम।
थ्री से इसको कैंसिल करेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा। तो एलसीएम इस क्वेश्चन का जो आंसर है, एलसीएम कितना आया सिक्सटी। तो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। ठीक है, तो काफ़ी इजीली ये वाला हमारा क्वेश्चन हो गया, फर्स्ट वाला क्वेश्चन। तो इसके ज़्यादा जो क्वेश्चन है हमारे सिक्सटीन ही क्वेश्चन है, वो काफ़ी ईजी टाइप के क्वेश्चन है, वन मार्क्स के क्वेश्चन है आपके पास में। ठीक है, तो अब इसका जो और वाला क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। देखिए जो और वाला क्वेश्चन है इसमें आपको क्या दे रखा है, the decimal representation of one four five eight six eight seven divided by two की पावर वन एंड फाइव की पावर इंटू फाइव की power four will terminate after how many decimal places. यानी कि फॉर एग्जांपल आपको मैं बता देता हूँ सिंपली वे में कि यदि हम इस नंबर से इसमें डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो कितने नंबर बाद हमारा यहाँ पे डेसिमल लगेगा। ठीक है, तो एक बहुत ईजी ट्रिक है, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कैसे करेंगे वो भी मैं आपको समझा दूंगा। आप सिंपली देखो, यदि टू और फाइव के फैक्टर के फॉर्म में, मल्टीप्लाई के फॉर्म में यदि ये नीचे लिखा हो, ठीक है, तो आपको क्या देखना, फाइव या टू की सबसे मैक्सिमम पावर कितनी है वो देखो आप। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं मैक्सिमम पावर यहाँ पे कितनी है इसकी, फोर है। तो क्या हो जाएगा, तो ये टर्मिनेट कितने डेसिमल प्लेस पर होगा, आफ्टर फोर डेसिमल प्लेसेस, क्योंकि मैक्सिमम पावर कितनी है इसकी, फोर है। देखो कैसे होते हैं वो चीज़ मैं वो भी, वो भी आपको बता देता हूँ। जैसे हमारे पास क्वेश्चन जो है सेकंड वाला क्वेश्चन, इसका और वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, हमारे पास क्वेश्चन है one eight seven divided by two की पावर वन इंटू फाइव की पावर फोर, ठीक है। तो देखिए इसमें होता क्या है, वन की पावर फोर, फाइव की power eight, seven divided by, यहाँ पे मैक्सिमम पावर कितनी, फोर है। यदि हमारे पास हमने पढ़ रखा है ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, तो यदि सेम नंबर होते हैं मल्टीप्लाई में नीचे और ऊपर पावर यदि होती है अलग अलग, तो हम क्या कर सकते हैं, उसमें मल्टीप्लाई में पावर जो हो जाती है वो हमारी प्लस हो जाती है। एक फॉर्मूला और भी होता है हमारे पास, जिसे हम लिख सकते हैं यहाँ पे ए की पावर एम इंटू बी की पावर एम। तो हम क्या कर सकते हैं, अंदर वाले नंबर को मल्टीप्लाई करके ऊपर जो पावर है वो एक ही बार लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं नंबर नीचे वाला जो बेस है वो अलग अलग है, ठीक है। हम यदि इनको पावर सेम करना है तो यदि हमारे पास दोनों तरफ इक्वल आ जाए, जैसे यहाँ पे टू की पावर वन है, यदि हम फोर लेके आ जाएँ तो हमको क्या करना रहेगा, टू की पावर थ्री से मल्टीप्लाई भी कर देंगे, टू की पावर थ्री से डिवाइड भी कर देंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास में टू की पावर भी थ्री हो जाएगी यहाँ से, और वन प्लस यहाँ पे फोर हो जाएगी, तो टू की पावर फोर भी हो जाएगी और फाइव की पावर फोर भी। तो यहाँ पे अब यह फॉर्मूला यूज़ हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाता है, one four five eight seven divided by five two जा टेन हो जाएगा, टेन की power four. It means one four five eight seven divided by आप क्या लिख सकते हो, फोर, यानी टेन थाउजेंड। तो देखिए one two three four, four decimal बाद हम यहाँ पे पॉइंट लगा सकते हैं। तो इसका जो आंसर है वो कितना हो जाएगा, फोर डेसिमल प्लेसेस। तो इसका आंसर में हम क्या लिख देंगे, ऑलरेडी फोर decimal places. ठीक है, तो ये हो गया इस, इस क्वेश्चन का हमारा, ये हमारा और वाला क्वेश्चन। ठीक है, अब इसके आगे वाले जो क्वेश्चन है सेकंड में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि आपको इजी रहे आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखना। ठीक है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में ही आप मैं इसकी प्लेलिस्ट की लिस्ट आपको ऊपर दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके अपने इसकी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.